राधे राधे दोस्तों। दोस्तों, शादीशुदा जीवन में दो लोगों की आपसी समझ और प्यार से चलता है। शादीशुदा जीवन में पति पत्नी का तालमेल ज़रूरी है। कभी कभी देखा जाता है कि पति अपनी पत्नी को कभी भी मान सम्मान नहीं देता, ना उसकी बातों की कोई इज़्ज़त रखता, जिसके चलते स्त्रियाँ काफ़ी दुखी रहती हैं। माता बहनों को वैवाहिक जीवन में जब पति से प्रेम नहीं मिलता, मान सम्मान नहीं मिलता तो बहुत दुखी रहती हैं। वो पति की अनदेखी के चलते तनाव में आ जाती हैं। ऐसी स्त्रियाँ मानसिक तनाव का भी शिकार हो जाती हैं। ऐसे में अगर कुछ उपायों का सहारा लिया जाए तो पति पत्नी में प्रेम बढ़ जाता है। कुछ उपाय आपको बता रहे हैं। इन उपायों को करने से निश्चित रूप से पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। पति मान सम्मान देगा, आपकी बात मानेगा, पर इसका गलत प्रयोग ना करें। सबसे पहला उपाय है कि शुक्रवार की रात को सोते समय पति के सिरहाने के नीचे, तकिए के नीचे एक पुड़िया में सिंदूर रख दें और थोड़ा सा कपूर रख दें। अगले दिन सुबह सिंदूर को तुलसी में डाल दें, जिससे ये पैरों में ना लगे, और कपूर को शाम के समय घर में जला देना है। ये केवल आपको हफ़्ते में एक बार करना है। शुक्रवार के शुक्रवार करें। आपको पाँच या सात शुक्रवार के अंदर पति पत्नी के अंदर जो प्रेम की लक्षण संकेत दिखाई दे जाएँगे। अगला यह कि प्रत्येक शुक्रवार को किसी कन्या को बुलाकर के सफ़ेद मीठी मिठाई खिलानी चाहिए। शुक्ल पक्ष के शुक्रवार के दिन इस मिठाई को खिलाएँ। आप लगातार ग्यारह दिन खिलाएँ या शुक्रवार के शुक्रवार खिलाएँ, इससे भी पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। और पति को vashikaran करने के लिए एक और उपाय है कि आप जब भी आटा पिसवाएँ तो चक्की पर भेजने से पहले उसमें थोड़े काले चने मिला दें। सोमवार या शनिवार को ही चक्की पर पिसवाना चाहिए। इन बातों का ध्यान रखने से निश्चित रूप से पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है, गृह कलेश शांत होता है। दोस्तों, इन उपाय को ज़रूर करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को राधे राधे।